नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 जिसको लेकर अंतिम फैसला हो चुका है और इसके साथ साथ एक और बेरोजगारों के लिए खुशखबरी है जो सरकार की ओर से मिल रही है। बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और साइड में दिए हुए बेल आइकन को जरूर दबा देना, क्योंकि आगे आने वाला प्रत्येक अपडेट आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुँच सके। तो आगे आइए देखते हैं सरकार की ओर से क्या निर्देश मिले हैं, क्या आरपीएससी एग्जाम तय समय पर करवाएगी या क्या फैसला लिया गया है और आगे आने वाली भर्तियां किस प्रकार से होगी, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है आज की खुशखबरी। तो ये है राजस्थान सरकार मुख्यमंत्री जन प्रकोष्ठ जनसंपर्क प्रकोष्ठ शिक्षकों की भर्ती को लेकर मुख्यमंत्री के अहम निर्णय। ठीक है, तो ये मुख्यमंत्री गलत ने बेरोजगार युवाओं के समय से सरकारी शिक्षक भर्ती का लाभ देने के साथ ही उन्हें विभिन्न नई भर्तियों के माध्यम से उचित अवसर प्रदान करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री कार्यालय में मंगलवार को शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक में श्री गहलोत ने कहा, सरकार की मंशा है शिक्षकों के रिक्त पदों को शीघ्र भरा जाएगा। और इसके साथ साथ एक और महत्वपूर्ण खबर ये आ रही है कि ये भर्ती तो समय पर ही होगी, लेकिन सितंबर माह में 3000 पदों के लिए, लगभग 3000 पदों के लिए स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा एक और भर्ती निकाली जाएगी, जो आगे आने वाले बेरोजगारों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और इसके अंतर्गत क्या कहा गया है कि बैठक में तय हुआ कि विगत दो वर्षों में अध्ययनरत लाखों अभ्यर्थियों के हितों के मद्देनजर और जुलाई 2020 से प्रारंभ होने वाले नए शैक्षणिक सत्र में रिक्त पदों पर उपलब्ध व्याख्याता उपलब्ध हो सके, इसके लिए वर्तमान में चल रही 5000 पदों की व्याख्याता भर्ती 18 का आयोजन नियत तिथि पर ही किया जाए। यह निर्णय किया गया है कि आगामी सितंबर माह में नवीन भर्ती परीक्षा आयोजित करने के लिए शीघ्र प्रक्रिया आरंभ की जाए। इससे वर्तमान सत्र में अध्ययनरत छात्र भी नए भर्ती के लिए पात्र हो पाएंगे। इसके लिए राजस्थान लोक सेवा आयोग से चर्चा करने पर आयोग ने माह सितंबर 2020 में इस परीक्षा के लिए सहमति प्रदान की है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ एक और भर्ती निकलेगी जो लगभग इकतीस हज़ार पदों के लिए होगी और वो पद पद होंगे आपके रीट के माध्यम से ये भर्ती की जाएगी, मतलब तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती की जाएगी। और इसके साथ साथ पहली बार तृतीय श्रेणी लेवल टू की भर्ती में विषय विशेषज्ञों के चयन की विषय की गहन जानकारी होनी चाहिए। चूँकि तृतीय अध्यापक दूर दराज के क्षेत्रों में अध्यापन करना होगा, उन्हें राजस्थान के मतलब आ, कोई भी व्याख्याता भर्ती या किसी भी प्रकार की भर्ती होगी तो अब उसमें राजस्थान को भी वेटेज दिया जाएगा और राजस्थान जीके को विशेष महत्व दिया जाएगा। इसके लिए एक बात ये कही गई कि राजस्थान के बारे में स्वाभाविक रूप से जानकारी होना चाहिए। इसके लिए प्रश्न पत्र की विषय वस्तु अभ्यर्थियों को राजस्थान के बारे में जानकारी हो सके। मतलब राजस्थान जीके को ज़्यादा अहमियत दी जाएगी राजस्थान में होने वाली भर्तियों के संबंध में। तो ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। ये भर्ती जो व्याख्याता भर्ती है ये समय पर ही हो रही है, लेकिन एक नई भर्ती स्कूल व्याख्याता की जो सितंबर माह में होने वाली है, इसके साथ साथ रीट की भर्ती भी जल्दी आने वाली है। तो जो परीक्षा में बैठ रहे हैं उन सबको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। और जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में नहीं बैठ पा रहे हैं या फिर नहीं बैठ रहे हैं उन्हें आगे आने वाली भर्ती के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।